Hi guys, welcome and welcome back to my channel and if you're new, please consider subscribing before you exit this video. That being said, let's just dive right into it. ये सेकंड पार्ट होने वाला है JU-ON द कर्स मूवी का और पहला वाला पार्ट मैंने कल ही एक्सप्लेन करा है तो उसका लिंक मैं आपको ऊपर आई बटन में दे दूंगी, आप उसको पहले देख लेना। यहाँ पे हम शुरू करते हैं उस पार्ट से जहाँ पे सियोशी अपनी साइकिल लेके निकला है घर से और उसको वही साइकिल चलाते समय फोन मिलता है जिसमें उसको फोन आता है चार बार दस नंबर का और वही एक शॉर्ट फिल्म से कनेक्ट हो जाता है जिसका नाम होता है टेन फोर्स। अगला चैप्टर होता है जिसका नाम है मिज़ुहो, जहाँ पे हमें एक स्कूल की बच्ची को दिखाया जाता है जिसका नाम मिज़ुहो है और यहाँ पे वो अपने बॉयफ्रेंड सियोशी को ढूंढ रही होती है स्कूल के बाद। यहाँ पे उसको उसका बॉयफ्रेंड तो नहीं मिलता मगर उसकी साइकिल और उसका सेल फोन जरूर मिल जाता है उसके स्कूल के सामने पड़ा हुआ, पर जैसे हमको मालूम है यहाँ पे वो ऑलरेडी मारा गया है। इसके बाद हमको दिखाया जाता है कि उसकी जो टीचर है वो भी जो पब्लिक अनाउंसमेंट करने वाला सिस्टम होता है, बेसिकली जो स्पीकर होता है स्कूल में लगे हुए, उससे उसका नाम बुला के उसको ढूंढने की कोशिश कर रही होती है और यहाँ पे वहाँ पे उसको रिस्पॉन्स जब नहीं मिल रहा होता तो वो उसको ढूंढने के लिए जाती है और मिजुहू को वहीं पे छोड़ देती है अकेले। जिसके बाद वो उसकी मम्मा को भी कॉल करती है और उसको मालूम चलता है कि वो अभी तक घर नहीं आया है। जिसके बाद वो क्लासरूम की लाइट को ऑन करने की कोशिश कर रही होती है मगर वो फ्लक्चुएट करने लगता है और यहाँ पे हमको ये भी मालूम चलता है कि टोशियो उसको यहाँ पे स्टॉक कर रहा है क्योंकि उसको यहाँ पे एक फोन कॉल आया था उसी नंबर से जिसमें दस बार चार नंबर लिखा हुआ था और यहाँ पे देख के लग रहा है कि उसको भी मार दिया गया है कर्स के चलते ही, जैसे उसके बॉयफ्रेंड को मारा गया था। यहाँ पे सोचने वाली बात यह है कि मिजुहू कभी भी उस कर्स घर के अंदर गई नहीं थी मगर तब भी वो कर्स का पार्ट बन गई थी क्योंकि जैसे मैंने आपको पहले बताया कि it is like a virus, virus की तरह एक दूसरे को कम्युनिकेट करने के चक्कर में कर्स भी ट्रांसफर हो जाता है और शायद इसीलिए मिजुहू भी उस कर्स के चक्कर में आ गई थी। इसके बाद हमें अगला चैप्टर दिखाया जाता है जिसका नाम होता है काना और यहाँ पे हम एक डिटेक्टिव को देखते हैं जिसका नाम योशिकावा होता है और यहाँ पे वो एक लड़की की डेथ को इन्वेस्टिगेट कर रहा होता है जिसका नाम होता है हिसायो। और हिसायो वही लड़की होती है जो काना की मदद कर रही होती है स्कूल के बाद उन रैबिट्स को खाना खिलाने के लिए। यहाँ पे हमको जैसा हमने शॉर्ट फिल्म में देखा था कि काया को वहाँ पर आती है और यहाँ पे वो इसलिए कर्स के अंदर आ गई थी क्योंकि वो काना से इंटरेक्ट कर रही होती है। यहाँ पे जो मेडिकल एग्जामिनर होता है वो बताता है यहाँ पे डिटेक्टिव को कि उसकी जो बॉडी है काफी बुरी तरह से ट्विस्ट हो रखी है और यहाँ पे रैबिट्स के जो रिमेन्स हैं वो उसके ब्लड के साथ मिक्स हुए हुए हैं, फॉर दैट मैटर उसके ब्लड के साथ साथ उसके टिश्यूज के साथ भी। यहाँ पे एक टूटा हुआ जॉ भी मिला था हिसायो के बॉडी के अंदर उस सीन में और यहाँ पे ये लोग सोचने लग जाते हैं कि वो जो जॉ मिला है वो एक्चुअली में है किसका, क्योंकि वहाँ उस सीन में और किसी की बॉडी तो मिली नहीं है। यहाँ पे मालूम चलता है इसके बाद कि सियोशी और काना की जो मदर है वो अपने घर आई है वापस और यहाँ पे उसको बार बार मेल आ रहा होता है जिसका नाम में लिखा होता है टाकेओ साएकी। इसके बाद उसको मिजुहो का भी फोन आता है जहाँ पे वो अपने बॉयफ्रेंड के बारे में उसकी माँ से पूछ रही होती है कि वो घर आया है कि नहीं। इसके बाद हमको दिखाया जाता है कि काना फाइनली घर तो आ गई है मगर उसकी माँ उसको देख के बहुत ज्यादा हॉरिफाइड है क्योंकि उसका जो जॉ है, लोअर जॉ बेसिकली, वो गायब है।
यहाँ पे हम फिर से उस शॉर्ट फिल्म कारासुमी की बात करते हैं तो यहाँ पे हम देखते हैं कि हिसायो ने अपने आप को डिफेंड करा था जब वो दोनों उसको मारने के लिए आ रहे थे और उसके हाथ में एक तरह का वेपन भी था जिसका मोस्ट लाइकली उसने इस्तेमाल करा होगा उसके जॉ को हटाने के लिए अपने आप को बचाते समय। मगर ऐसी चीज हमें मूवी में तो नहीं बताई गई है, मगर हो सकता है कि ऐसा ही कोई सिचुएशन हुआ हो तभी उसका जॉ भी मिसिंग है। इसके बाद हमें अगला चैप्टर का बताया जाता है जिसका नाम होता है कायाको। यहाँ पे हम कोबायाशी को देखते हैं जो अभी भी साइकी वाले घर के अंदर है, जो टोशियो से मिलने आया हुआ था उसके पेरेंट्स से बेसिकली मिलने के लिए, और वो वहीं पे है अभी भी। यहाँ पे वो अपनी वाइफ से बात कर रहा होता है और बताता है कि उसको घर आने में लेट होगा। इसके साथ साथ वो वहाँ पे कुछ पिक्चर होती है जो फटी हुई होती है तो उसको वो जिक्सॉ पजल की तरह साथ में लगाने लगता है और उसके एंड में हम देख पाते हैं कि वहाँ पे टोशियो की मम्मा का जो शक्ल है वो बहुत ही अच्छे तरीके से हटाया गया है। और जब वो बाथरूम में जाता है तब वो एक सेकंड के लिए छोटा सा ग्लिम्स भी देखता है जहाँ पे वो टाकियो का हाथ देखता है जहाँ पे उसने मार को मार डाला था उसके जस्ट बाद का। यहाँ पे उसको ये भी याद आता है कि जैसे ही वो घर के अंदर आया था तो वो छोटे से कार्डबोर्ड के पीस के ऊपर उसने पैर रखा था अपना, जहाँ पे उसको मालूम चला था कि मार का वहाँ पे रिमेन्स पड़ा हुआ है। जिसके बाद वो बाथरूम से निकलता है और लिविंग रूम में वापस जाता है जहाँ पे उसको मालूम चलता है कि टोशियो तो वहाँ है ही नहीं। इसके बाद वो टोशियो को ढूंढने के लिए ऊपर की तरफ जाने लगता है सीढ़ियाँ चढ़ के, जहाँ पे उसको टोशियो की आवाज आने लगती है कि वो शायद वहाँ पे कायाको के भूत से बात कर रहा है। यहाँ पे वो उसको बता रहा होता है कि उसके फादर ने यहाँ पे मार को भी मार डाला है और उसके बाद घर छोड़ के चले गए हैं। इसके बाद कोबायाशी उस कमरे के अंदर जाता है जहाँ पे उसको टोशियो दिखाई देता है और यहाँ पे वो अपनी बिल्ली की ड्राइंग्स बना रहा होता है। इससे हमें और ज्यादा कंफर्म हो जाता है कि जो टोशियो की स्पिरिट है और मार की स्पिरिट है वो एक साथ इंटरट्वाइंड हुई हुई है। इसके बाद वो टोशियो से भी पूछता है कि वो किससे बात कर रहा था और जैसे ही टोशियो यहाँ पे कोबायाशी के पीछे देखता है वैसे ही हम यहाँ पे कायाको की आवाज सुन पाते हैं। जिसके बाद वो वहाँ से निकलता तो है और फिर से हम देख पाते हैं कि जो पूरा घर है वो वापस से अंधेरे में हो चुका है। ये सेम चीज हमने उस यूकी वाले चैप्टर में भी देखा था कि जब वो वहाँ से निकल रही थी तो पूरे घर में अंधेरा हो गया था। यहाँ पे देख के लग रहा है कि जो कर्स है वो अपने आप को मैनिपुलेट कर सकता है अपने विक्टिम्स के दिमाग के साथ खेलने के लिए। इसके बाद कोबायाशी को यहाँ पे कायाको की वो वाली डायरी मिलती है जिसके अंदर उसने कन्फेस करा हुआ होता है कि वो उसके लिए बिल्कुल पागल है प्यार में। जिसके बाद कोबायाशी का ध्यान जाता है एटिक की तरफ जहाँ पे उसको कायाको की डेड बॉडी पड़ी हुई मिलती है बुरे हालत में। जिसके बाद वो भाग के जाता है टोशियो के पास और उसको लेके घर से बाहर निकलने की कोशिश करने लगता है। जिसके बाद हमें दिखाया जाता है कि यहाँ पे टाकेओ साएकी का कॉल आया है उसको, जो उसको बोल रहा होता है कि उसको अब टोशियो का ध्यान रखना है और ये भी कि अब तक उसने टोशियो का ख्याल रखा था उसकी जगह पर, मगर अब उसकी बारी है अपने बेटे का ख्याल रखने का। यहाँ पे देख के लग रहा है कि टकेओ को लगता है कि कोबायाशी का बेटा है टोशियो और इसका मतलब ये भी होता है कि जिस टाइम पे टकेओ घर से छोड़ के गया था अपना सब कुछ तो उस समय पे टोशियो जिंदा था।
यहाँ पे टेकेयो कोबायाशी को ये भी बताता है कि उसकी जो बेबी गर्ल है वो बॉर्न हो गई थी और यही वो रियलाइजेशन वाला पॉइंट होता है जहाँ पे वो समझ जाता है कि टकेयो ने उसकी वाइफ को मार डाला है और उसकी बेबी गर्ल को वो ले गया है, क्योंकि यहाँ पे उसकी वाइफ ने फोन पे बोला था कि कोई ना कोई गेट पे आया है तो वो उसको देखने जा रही है। और यहाँ पे देख के लग रहा है कि वो टकेयो के बारे में ही बात कर रही थी, क्योंकि जस्ट आफ्टर दैट मायोनमी का मोस्ट लाइकली मर्डर हो गया था। इसके बाद टोशियो को हम देख पाते हैं कि उसने वो सेलफोन उठाया है और वो कायाको से बात करने लगा है, जिसके बाद हम देख पाते हैं कि कायाको यहाँ पे अपनी बुरी हालत में, उसकी जो बॉडी डिसमेंबर्ड हुई हुई है उस हालत में वो सीढ़ियों से नीचे क्रॉल करते हुए आ रही है। और यहाँ पे कोबायाशी की तरफ जब वो आ रही होती है तो वो ये देख के वो एकदम हॉरिफाइड होके फ्रंट डोर की तरफ जाने लगता है और यहाँ पे कायाको आखिरी बार उसका नाम लेती है, जिसके बाद वो उसको मार डालती है। यहाँ पे मालूम चलता है कि कोबायाशी इस कर्स का पहला विक्टिम था। यहाँ पे हम ये भी रियलाइज कर पाते हैं कि ये पहली बार है जहाँ पे कायाको के स्पिरिट ने कुछ बोला है। और यहाँ पे सोचने वाली बात है कि कोबायाशी को उसने क्यों मारा, तो वो इसलिए हो सकता है क्योंकि अब डिस्पाइट ऑफ द फैक्ट कि वो एक वेंजफुल स्पिरिट में बदल गई है, तब भी वो उससे प्यार करती है और जितना भी उसके अंदर अभी भी ह्यूमैनिटी बाकी रही होगी वो उसने उसका नाम लेने में खत्म कर दी, जिसके बाद कर्ज के चलते उसने उसको मार डाला। यहाँ पे आगे हमें दिखाया जाता है कि कोबायाशी से फोन पे बात करने के बाद टोक्यो वहाँ से निकला है और वो सड़क पे भाग रहा है एक पॉली बैग में उस अनबॉर्न बेबी को लेके, और वो उसको इधर से उधर स्विंग करने लग गया है कि तभी हम अचानक से देख पाते हैं कि एक सफेद रंग का ट्रैश बैग उसके तरफ आ रहा है और हमें यहाँ पे मालूम चलता है कि उस ट्रैश बैग के अंदर कायोको है। और यहाँ पे मालूम चलता है कि जिस कर्स को टाकियो ने एक्चुअली में फॉर्म करा था वो उसी कर्स के चलते मारा गया है। और मूवी यहाँ पे खत्म हो जाती है। एक्चुअली मूवी यहाँ पे खत्म नहीं होती, एक और चैप्टर अभी बाकी है जिसका नाम कियोको है, मगर वो दूसरे वाले पार्ट में ज्यादा अच्छे से मूवी के समझाया गया है जिसका नाम है जुआन द कर्स सेकेंड। और मैं इस मूवी का एक्सप्लेनेशन यहीं पे खत्म करूंगी और जो लास्ट वाला चैप्टर है वो मैं आपको अगले मूवी में ठीक से एक्सप्लेन करूंगी। और अगर आपने यहाँ तक एक्सप्लेनेशन सुना है और आपको पसंद आया है then do like the video, subscribe to my channel, share it with your friends and don't forget to follow me on Instagram. Link आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Thanks for watching, bye.